यह है मेरे पास Realme GT Neo 2 और इसका अवे 3.0 का जो Realme अपडेट है ट्राइल वो रोल आउट होना सुरू हो चुका है और जिसके लिए मैंने फॉर्म को फिल अप कर दिया है और कुछी दिर में यहाँ पे अपडेट मुझे मिलना सुरू हो जाएगा और मैं अपडेट करके फुल डीटेल आपको यहाँ पे सोब करने वाला हूँ लेकिन अभी मैं आपको बताऊँगा कि इसे अप्लाई कैसे करना है तो आप यहाँ पे देखते हैं कि अंडर रिव्यू अपे लिखावा आ रहा है मैंने अप्लाई कर दिया है कुछी दिर के अंदर यहाँ पे अपडेट सो हो जाएगा और अगर मैं आपको अबाउट सो करूँ तो यहाँ पे आपको रिखनी को मिलता है रियल्मे GT Neo2 5G तो चलिए देखते हैं कि क्या कुछ हमें रिखनी को मिलता है अप्लाई करने के प्रोसेस के अंदर जिसे आपको फिल अप करना होगा रियल्मे UI 3.0 को अपडेट करने से पहले आपको क्या करना होगा सबसे पहले आपको अपडेटर पर जाना होगा उसके बाद यहाँ पर अपको सेटिंग का आइकन आज़ाएगा इस पर टैब करना है अगर आप वाइफाई उच्छ करे हो तो अच्छी बात है अगर आप मुवाइल डेटर यूच कर रहे हो तो यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना वाइफाई एंड मुवाइल डेटर दोनों को अधवाज ओनले ओन वाइफाई रहेगा तो काम नहीं करेगा उसके आपको ट्राइल पर टैब करना है जैसे आप टैब करोगे यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर अप्लिकेशन वर्जन वगेरा और बहुत साज़ चीज़े यहाँ पर मिलने वाला है उसका पूरा का पूरा आपको यहाँ पर चेंज लोग वगेरा भी देखने को मिल जाएगा जैसे आप देख पार हो गेम, कैमरा, सिस्टम, एससेबेल्टे और बाकी अधर चीज़े इस पर जैसे आप अप्लाइ नाव क्लिक कर दोगे कुछी सेकिंड के अंदर आपके सामने नया पेज आ जाएगा जहाँ पर आपको इंटर करना होगा अपना मॉइल नंबर या इमेल एडरेस मैंने यहाँ पर इमेल एडरेस को डाला है जहाँ पर आप देख से तो realme.uy.o yearly access लिखाओ मिलता है तो जैसे आप यहाँ पर इमेल एडरेस डाल के प्लीज बी पेसेंट यह लिखिया आ जाएगा उसका आपको डन कर देना है डन कर देने के बाद जैसा कि मैंने आपको अभी लिखाया कि यह अंडर रिव्यू में सो कर रहा है सेम उस तरीके से आपका अंडर रिव्यू यहाँ पर होने लग जाएगा और थोआ देर आपको यहाँ पर वेट करना होगा मैं भी यह 10 से 15 मिनट का हो सकता है या फिर एक घंडे का भी हो सकता है जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हो तो मैं थोआ साब वेट करता हूँ और जैसे यहाँ पर डाउनलोड अपडेटर में सो हो जाता है मैं आपको यहाँ पर सो कर दूँगा सेम प्रोसेस को आपको किक फॉलो करना है क्योंकि जब यह अपडेट उस किया जाता है कुछ सेलेक्टेट यूजर्स यानि कुछ नमबर में ही यह किया जाता है जो लोग यहाँ पर जितनी जल्दी इसे अप्लाई करेंगे जितनी जल्दी वहाँ पर जो नमबर है अपडेटर का वह लिश्ट फूल हो जाएगा उतनी जल्दी यह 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 यरली एकसेस बंद हो जाएगा इसी तरीके से मैंने अपने Realme X7 Max का जो यरली एकसेस अपडेट है वह मिस कर दिया इसलिए मैं अभी यहाँ पर Realme UI 2.0 ही यूज कर पा रहा हूँ जबकि इसका सबसे पहले अपडेट आया था अब इसका जब सेकेंड रोल आउट किया जाएगा अपडेट तब जाकर मैं इसे अपडेट कर पाऊँगा बाट एक चीज अच्छी हुए है कि मुझे यहाँ पर 3.0 मिल गया है तो मैं side by side आपको दिखा पाऊँगा कि कितना कुछ यहाँ पर different definition को मिलता है और एडी मैंने एक वीडियो और एडी दे दिया है जिसमें मैंने 2.0 और 3.0 के बिच में compare करके दिखाया है आपने नहीं चेक किया तो चेक ज़रूर करना अभी तक यह अपडेट मुझे नहीं मिला है करीब यह 10-15 मिनट हो चुका है मैं बस वीडियो को यहीं पर stop कर रहा हूं क्योंकि यह जो अपडेट आया है यह अर्ली एक्सेस आया है कुछ ही दिर के लिए रहता है फिर चला जाता है तो भाई वीडियो आप तक पहुचने में काफे जाला टाइम लग जाए और ऐसे में आप चिक करके अप्लाई करने आवगे तो यहां पर कुछ दिखेगा ही नहीं तो आप ब्लेम करोंगे वीडियो फेक है इसलिए मैं यहां पर डायक्ट यहीं से वीडियो इंट आपको प्रवाइट कर रहा हूं और इसका फुल प्रूफ में अपने टेली ग्राम पे यूटूब के कम्नेटी टैप पे यूटूब के स्टोरीज पे डाल दूँगा दिख आई दे रहा है तो फटा फट से अगर आपको अपडेट करने अपने जीटी नियूटूब को अपडेटर में जाओ और यहां पे सेटिंग में जाकर ट्रायल को सम्मिट कर दो ताकि आपको भी अंडर रिव्यू का ओप्शन देखनी को मिले और उसके बाद आप अपडेट ठीट कर पाओ तो आपको अपडेट़् सेटा था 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 कर वोच्टिंग